तड़पा करके इन जिहादियों को मारूँगा और सौ करोड़ हिंदू अब कानून को हाथ में लेगा।
ये वीडियो देखा आपने? ये आचार्य हैं, ये वो आचार्य है जो अपने आप को दुनिया से त्याग देते हैं, दुनिया के मोह माया से त्याग देते हैं और लोग इनका बड़ा सम्मान करते हैं, इनको फॉलो करते हैं, इनके विचार अपने जीवन में धारण करते हैं। किस लिए? कि हमें भी सद्बुद्धि आए, हम भी शांति से जीवन जिए। लेकिन अगर सारे आचार्य इन जैसे हो जाएँ तो क्या आपको लगता है कि दुनिया में शांति फैलेगी? दुनिया में जद्दोजहद छिड़ जाएगी, जंग हो जाएगी, लोग एक दूसरे को मारने काटने पर आमादा हो जाएँगे। जिस तरह से ये आचार्य अपना बयान दे रहे हैं और जिस चैनल पे आके ये जो चैनल ये दर्शा रहा है, जो चैनल इनको दिखा रहा है, वो भी इनसे बड़ा कट्टरवादी, और ये बाबा जो कट्टरवादी इन्होंने बात कर दी है वो किसी को भी हजम नहीं हो रही। इन बाबा के बारे में मैं आपको सारी बातें बताऊँगा कि आखिर ये कौन है और ऐसा क्यों कह रहे हैं। नमस्कार, मैं हूँ राशिद और शुरुआत करते हैं इस बड़ी खबर से। ये वीडियो में जो आपने बाबा देखे हैं ये अयोध्या के प्रम्हांस बाबा हैं। ये खुलकर कानून को अपने हाथ में लेने की बात करते हैं और खुद नहीं बल्कि तमाम 100 करोड़ हिंदुओं को ये भुना रहे हैं, 100 करोड़ हिंदुओं को ये भड़का रहे हैं, नफरत फैला रहे हैं, लेकिन इन पर कोई मामला अभी तक दर्ज नहीं हुआ। क्या कह रहे हैं बाबा? ये बाबा छुटते ही कह रहे हैं कि उदयपुर हत्याकांड में जिस तरह से एक मासूम की, निर्दोष की गला रेत कर हत्या की गई, उसके आरोपियों को जल्द से जल्द फांसी की सजा दी जाए। अगर नहीं दी जाती तो हम इन पूरी कौम को ये कह रहे हैं, उन आरोपियों को नहीं कह रहे। इन अपशब्द समझिए जरा आप, मुसलमानों के लिए कितना जहर उगल रहे हैं, तो हम इनको तड़पा तड़पा कर मारेंगे। और मैं ही नहीं, 100 करोड़ हिंदू निकल जाएँगे। अभी तक तो सिर्फ हम बजरंग बली हनुमान चालीसा पढ़ रहे थे, लेकिन अब हम, हम हनुमान का रूप ले लेंगे। आखिर क्यों ये भगवान को बदनाम करने पे लगे हुए हैं, मुझे समझ नहीं आता। कभी जय श्री राम के नारे को बदनाम करते हैं तो कभी हनुमान के नाम को बदनाम करते हैं। क्या भगवान ने कभी मारकाट की? क्या भगवान ये कभी कट्टर थे? सोचने वाली बात है। ना कभी भगवान कट्टर थे, ना कभी नबी कट्टर थे। कट्टर हैं तो इन, ये लोग कट्टर हैं, मानसिक कट्टर है। ये बाबा, ये जो मौलवी, ये कट्टर हैं जो भड़का रहे हैं, जो देश का माहौल गर्म कर रहे हैं, जो माहौल बिगाड़ रहे हैं। ये पूरा पूरा जहर उगल रहे हैं, तमाम मीडिया के सामने जहर उगल रहे हैं। लेकिन मेरी सोच में नहीं आता, समझ में नहीं आता कि मीडिया इनसे आखिर पूछ क्यों नहीं रही है, आखिर इन पे मामले दर्ज क्यों नहीं हो रहे हैं, खुल्लम खुल्ला क्यों घूम रहे हैं। ये तमाम मीडिया प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जहर उगलने की बात करते हैं, मुसलमानों को मारने की बात करते हैं, मारकाट की बात करते हैं और इन पर कोई मामला दर्ज नहीं होता। अयोध्या के प्रम्हांस बाबा हैं, ये साधु संत बताए जाते हैं, प्रचार हैं और इनके लोग सुनना पसंद करते हैं इनको, लेकिन ये भाषा अपनी कैसे इस्तेमाल करते हैं जरा आप ये देखिए। उदयपुर हत्याकांड में जो हुआ वो सभी को पता है कि हत्याकांड के आरोपी दोनों मुसलमान हैं, रियाज और गोश मोहम्मद, और वो जेल में बंद है। और ये कह रहे हैं कि कोई भी मुसलमान, किसी ने उनका विरोध नहीं किया। जबकि मैं आपको बता दूँ कि देश के कोने कोने में तमाम मुस्लिम संगठनों ने किसी ने भी मोहम्मद रियाज और गोश मोहम्मद का समर्थन नहीं किया है, बल्कि उनको कड़ी से कड़ी सजा दिलाने की मांग की और इस घटना की निंदा की है। उन्होंने कहा है कि ये कोई भी इंसानियत नहीं है कि आप किसी की जान ले। हमारा दीन, हमारा मजहब किसी की जान लेना नहीं सिखाता, जुल्म सितम के खिलाफ आवाज उठाना सिखाता है, लेकिन जान के बदले जान का हुक्म नहीं देता। और मोहम्मद रियाज और गोश मोहम्मद ने जो किया, तमाम मुस्लिम संगठन इसकी निंदा कर रहे हैं और उनको कड़ी सजा दिलाने की मांग कर रहे हैं। लेकिन यह प्रचार है प्रम्हांस आपके बीच आकर मुसलमानों के खिलाफ कैसे जहर उगलता है, आप ये देखिए। हिंदुओं की जान इनके लिए कीमती है, मैं मानता हूं कि जान सभी की कीमती है। क्या दलितों की इन, इनके लिए जान नहीं है? क्या मुसलमानों की जो जान जाती है वो जान नहीं है? अरे जान तो सबके लिए बराबर है। आप इंसान बन के तो देखिए, ये धर्म का चोला आप हटा के तो देखिए, धर्म का चश्मा आप उतार कर तो देखिए, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सबकी जान आपको बराबर नजर आएगी। जरा इंसान बनकर देखिए। ये मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि धर्म से जब तक कोई इंसान अगर इंसानियत का पाठ नहीं पढ़ लेता तो उसके कोई भी धर्म का पालन करने का फायदा नहीं होता, क्योंकि जब तक आप इंसान इंसान नहीं हो, कोई इंसान अगर दूसरे इंसान का दुख नहीं समझ लेता तो वो कोई भी इंसान नहीं होता। फिर आप कितने ही बड़े धार्मिक गुरु क्यों ना बन जाए, लेकिन अगर आप किसी के दुख के दुख को नहीं समझ सकते, किसी की तकलीफ नहीं समझ सकते, किसी के समाज के दुख आप नहीं जान सकते, तो आप इंसान नहीं हैं, आप कट्टर हैं, आप एक धर्म के प्रति हैं, आपकी सोच अच्छी नहीं है। आप एक धार्मिक हो सकते हैं लेकिन आप इंसान इंसान नहीं हो। इंसानियत का धर्म सब धर्मों से ऊपर है, क्योंकि इंसानियत का कोई धर्म नहीं होता, केवल इंसान इंसान को वैल्यू देता है। लेकिन ये ऐसे लोग हमारे समाज का माहौल बिगाड़ने में लगे हैं। और तमाम गोदी मीडिया, जिस चैनल, जो ये चैनल चला रहा है सुदर्शन, उसका भी जो मालिक है वो भी कट्टर हिंदू है और वो भी जहर उगलने का काम करता है। कभी हाथ में तलवार तो कभी आईएसओ को जिहादी बताता है। जरा आप सोचिए अपने टीवी चैनलों में ये कैसे कैसे प्रोग्राम चलाते हैं। CONGRESS ने दो दिन हुए इन्हें टाइट करे हुए गोदी मीडिया को, इनके दफ्तर के बाहर हंगामा कर दिया। और आज जो वही राहुल गांधी को बेइज्जत करते थे ना, आज श्री राहुल, राहुल जी कह के बात करने लग गए। ये, ये आ गए, ये है गोदी मीडिया की हकीकत। जो आज, जो कल तक बेइज्जती करते थे ना अपने चैनलों में बैठ के, आज वो तलवे चाटने को मजबूर हो गए। समझे? ये है गोदी मीडिया की हकीकत। सरकार बदलते ही देर नहीं लगती अपना लहजा बदलने में। और ये जो ऐसे बाबा हैं, तमाम ऐसे बाबा हैं, मैं सबकी बात नहीं कर रहा, तमाम आपने पाखंडी बाबा देखे होंगे। अभी आपने आगरा की न्यूज देखी होगी कि कैसे एक तांत्रिक ने ढाई साल के बच्चे की बलि चढ़ा दी। ऐसे ऐसे पाखंडी बाबा हैं ये बाबा हैं, ये जो ऐसे बयान देते हैं। बाबा कौन होते हैं, साधु संत कौन होते हैं? जो समाज को जोड़ने का काम करते हैं, लोगों को लेके चलने का बात करते हैं, भाईचारे की बात करते हैं, सद्भावना की बात करते हैं, एकता की बात करते हैं। ये तो तोड़ मरोड़ने की बात कर रहे हैं, खून खराबे की बात कर रहे हैं, नफरत फैलाने की बात कर रहे हैं, जहर उगल रहे हैं। ये बाबा हैं, आप इन्हें बाबा कहते हैं, आप इन्हें गुरु कहते हैं।
अरे गुरु वो है जो आपको अच्छी शिक्षा दे, वो किसी का भी रूप हो सकता है। गुरु वो है जो भाईचारा बढ़ाए, जो आपको इंसान बनाए। ये गुरु नहीं है, ये पार्टियां गुरु नहीं है जो BJP के आतंकियों से कनेक्शन पकड़े जा रहे हैं। जरा सोचिए और सोच के बताइए कि आखिर माहौल कहां ले जाया जा रहा है, आपके जहन में क्या भरा जा रहा है, आपके बीच नफरत का बीज क्यों बोया जा रहा है? क्योंकि हिंदू मुस्लिम खत्म ना हो, ये लगातार चलता रहे। बाबा बड़े बड़े प्रतिष्ठित लोग आखिर क्यों जहर उगल रहे हैं? ताकि माहौल बिगड़े और लोग हिंदू मुस्लिम में बटे रहें और सरकार ये बनी रहे। ये वीडियो देख के आपको क्या लगा और वीडियो में राय जरूर दें कि आखिर होना क्या चाहिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।